हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुदर्शन प्रकाश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Guru Chakachak. दोस्तों, हर स्टूडेंट पढ़ लिख कर अपना बेहतर करियर बनाना चाहता है। कोई इंजीनियर बनना चाहता है तो कोई साइंटिस्ट, प्रोफेसर या फिर डॉक्टर। अगर आपका इंटरेस्ट किसी बीमार व्यक्ति के सेवा में है तो आपके लिए डॉक्टर बहुत ही अच्छा करियर विकल्प है। तो दोस्तों, इस वीडियो का टॉपिक है डॉक्टर कैसे बने, मतलब how to become a doctor. इस वीडियो में इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सी बातें बताने वाला हूं। सबसे पहले जानिए डॉक्टर बनने के लिए कौन सी पढ़ाई करनी होगी, इसमें एडमिशन के लिए आपको कौन सी एंट्रेंस एग्जाम पास करनी होगी, इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, एज लिमिट क्या होनी चाहिए, एडमिशन की क्या प्रक्रिया है, कोर्स ड्यूरेशन क्या है, इंटर्नशिप कितने दिनों का होता है, पढ़ाई पूरी होने के बाद स्कोप क्या है, जॉब कहाँ कर सकते हैं, सैलरी कितनी मिलती है। तो दोस्तों, इन सभी पॉइंट्स पे इस वीडियो में डिटेल से डिस्क्राइब करूंगा, तो बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं डॉक्टर बनने के लिए कौन सी पढ़ाई करनी होगी। दोस्तों, डॉक्टर बनने के लिए जो पढ़ाई की जाती है उस पढ़ाई का नाम है एमबीबीएस, जिसका फुल फॉर्म होता है bachelor of medicine, bachelor of surgery. यही वह पढ़ाई है जिसे पढ़ने के बाद आप डॉक्टर बन सकते हैं। दोस्तों, यह एक बेहद कठिन पढ़ाई होती है, लेकिन अगर आप सच्ची लगन के साथ पढ़ेंगे तो आपके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। नेक्स्ट है, एमबीबीएस में एडमिशन के लिए कौन सी एंट्रेंस एग्जाम दी जाती है। इसमें एडमिशन के लिए आपको नीट की परीक्षा यानी national eligibility cum entrance test देनी होती है, तभी आप एमबीबीएस में एडमिशन ले पाएंगे। नीट की परीक्षा हर साल सीबीएसई द्वारा ली जाती है, जिसके जरिए पूरे भारत में छात्रों को मेडिकल की पढ़ाई के लिए अलग-अलग कॉलेजों में एडमिशन दिया जाता है। आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा यह आपके द्वारा नीट परीक्षा में मिले रैंक पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है, डॉक्टर बनने के लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, यानी एमबीबीएस में एडमिशन के लिए आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। दोस्तों, डॉक्टर बनने के लिए आपको कम से कम ट्वेल्थ पास होना चाहिए, वह भी साइंस सब्जेक्ट से, जिसमें आपका सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी हो, तभी आप डॉक्टर बन पाएंगे। यहाँ पर आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। अगर कहीं कंफ्यूजन है तो कमेंट कर सवाल जरूर पूछिए। वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक तो बनता है। नेक्स्ट है, एज लिमिट क्या है। दोस्तों, एमबीबीएस प्रोग्राम के लिए अप्लाई करते समय आपकी उम्र सीमा कम से कम 17 साल और अधिकतम 25 साल होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसकी पढ़ाई भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट जानते हैं इसमें एडमिशन कैसे होती है। दोस्तों, एमबीबीएस में एडमिशन के लिए आपको नीट की परीक्षा देनी होती है। यह परीक्षा आप तभी दे सकते हैं जब आप बारहवीं पास कर गए हों या बारहवीं की परीक्षा देने वाले हों। नीट की परीक्षा देने के बाद आपको जो रैंक प्राप्त होता है उसी के आधार पर आपको कॉलेज मिलता है, जिसमें आप एडमिशन करवा कर इस कोर्स को कर सकते हैं। यहाँ आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि नीट की परीक्षा में आपको जितना अच्छा रैंक मिलेगा उतना अच्छा आपको कॉलेज भी मिलेगा। इसलिए नीट की तैयारी ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर होना चाहिए ताकि आप अच्छा रैंक प्राप्त कर सकें और आपको टॉप कॉलेज मिल सके। इसलिए आपको नीट परीक्षा को ज़्यादा गंभीरता से लेते हुए पढ़ाई करनी चाहिए ताकि आपका एडमिशन बेहतरीन कॉलेज में हो सके। नेक्स्ट है, यह कोर्स कितने वर्ष की होती है और इंटर्नशिप कितने साल का होता है। दोस्तों, यह साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है। इसमें साढ़े चार साल पढ़ाई करनी होती है, फिर एक साल का इंटर्नशिप करना पड़ता है, यानी कुल मिलाकर साढ़े पाँच साल में यह कोर्स पूरा होता है। एमबीबीएस की पढ़ाई कर लेने के बाद आप इसकी मास्टर डिग्री भी कर सकते हैं, जिसे एमएस और एमडी कहा जाता है। एमएस का फुल फॉर्म होता है मास्टर ऑफ सर्जरी, वहीं एमडी का फुल फॉर्म होता है डॉक्टर ऑफ मेडिसिन। एमबीबीएस के बाद आपको इन दोनों में से कौन सी पढ़ाई करनी चाहिए यह आप पर निर्भर करता है कि आपका इंटरेस्ट किसमें है। दोस्तों, जिसमें आपका इंटरेस्ट हो आप उसी सब्जेक्ट से मास्टर डिग्री करें ताकि आप उसमें स्पेशलिस्ट बन सकें। एमडी के study area non surgical branch शामिल होता है, जबकि एमएस में केवल सर्जिकल स्टडीज को ही शामिल किया जाता है। यानी अगर आप एमडी की पढ़ाई करते हैं तो आप फिजिशियन बनेंगे, वहीं एमएस की पढ़ाई करेंगे तो आप सर्जन डॉक्टर कहलाएंगे। एमएस या एमडी कोर्स को पूरा करने में तीन वर्ष का समय लगता है। वहीं मास्टर स्पेशलाइजेशन कोर्स के लिए कैंडिडेट को एमएस या एमडी कोर्स पूरा करने के बाद दो वर्ष की पढ़ाई और करनी होती है। नेक्स्ट है, एमबीबीएस की पढ़ाई करने के बाद स्कोप क्या है। दोस्तों, एमबीबीएस एक ऐसी पढ़ाई है जिसे करने के बाद समाज में आपका मान सम्मान दोनों बढ़ जाता है। लोग आपकी बातों को गंभीरता से सुनते हैं और अमल भी करते हैं। इसमें स्कोप की अपार संभावनाएं हैं। आप डॉक्टर बनने के बाद लोगों की सेवा कर सकते हैं, उनका इलाज कर सकते हैं, जिससे आपकी अच्छी खासी इनकम के साथ एक रॉयल ज़िंदगी जीने का अवसर भी मिलता है। आप सरकारी या निजी अस्पताल से जुड़कर काम कर सकते हैं या खुद की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि यह एक ऐसी पढ़ाई है जिसमें अन्य सभी पढ़ाई से सबसे ज़्यादा स्कोप होती है। इसके माध्यम से समाज में आपका एक अलग और ख़ास पहचान बनता है।
अब जान लेते हैं एमबीबीएस करने के बाद आपको जॉब कहाँ मिलेगी या आप जॉब कहाँ कर सकते हैं। दोस्तों, यह तो आपको पता है कि डॉक्टर को जॉब के लिए सोचना नहीं पड़ता, क्योंकि एमबीबीएस करने के बाद आप खुद की प्रैक्टिस शुरू कर सकते हैं। अगर फिर भी जॉब करने की इच्छा होती है तो आप जॉब की अपार संभावनाएं हैं। आप सरकारी या निजी अस्पतालों में ज्वाइन कर सकते हैं या मेडिकल के कई अन्य क्षेत्र हैं उसमें अपना योगदान दे सकते हैं, यानी जॉब कर सकते हैं, जैसे laboratories, biomedical company, medical college, medical trust, health centre, pharmaceutical और बायोटेक्नोलॉजी कंपनियां, एनजीओ, रिसर्च इंस्टीट्यूट इत्यादि। दोस्तों, अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि डॉक्टर की सैलरी कितनी मिलती है। सबसे पहले तो आपको यहाँ बता दें कि डॉक्टर की कोई फिक्स्ड सैलरी नहीं होती। हर संस्थान अपनी क्षमता अनुसार डॉक्टर को सैलरी देती है, चाहे वह कोई भी संस्थान हो। अगर सरकारी संस्थान की बात करें तो हर राज्य का अपना अलग-अलग सैलरी स्ट्रक्चर होता है। उसी तरह निजी संस्थान के भी अपना अलग सैलरी स्ट्रक्चर होता है। वैसे आपको बता दें कि भारत में दो तरह के सरकारी डॉक्टर होते हैं, एक जो केंद्र सरकार के अधीन होते हैं और एक राज्य सरकार के अधीन होते हैं, लेकिन दोनों की सैलरी में ज़्यादा का अंतर नहीं होता। वर्तमान में एक सरकारी एमबीबीएस डॉक्टर को लगभग साठ हज़ार रुपये प्रति माह, वहीं विशेषज्ञ डॉक्टर को करीब एक लाख रुपए प्रति माह दिया जाता है। यह शुरुआती वेतन होता है जो समय के साथ बढ़ता जाता है। ऐसा ही सैलरी निजी संस्थानों द्वारा भी दिया जाता है। अंतर सिर्फ इतना होता है कि निजी संस्थान की सैलरी सरकारी संस्थान से थोड़ा अधिक हो सकता है या थोड़ा कम। अमूमन देखा गया है कि शुरुआत में दोनों संस्थानों की सैलरी एक जैसी ही रहती है, जो समय-समय के साथ बढ़ती रहती है। दोस्तों, एक डॉक्टर की भूमिका हम सबकी ज़िंदगी में बहुत बड़ी होती है। लोगों की ज़िंदगियां डॉक्टरों के हाथ में होती है, इसलिए उन्हें पृथ्वी का भगवान कहा गया है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.